हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों कैसे हैं आप सब आज मैं आपको दिखाऊंगी कि आदी का पोधे आप घड में कैसे असानी से किसी गमले में छट पे उगा सकते हैं है आप देख रहे हैं मैं एक गमला ली हूँ और यह छट पे हैं इसमें आप देखें कितना भूरी मिटी हैं और इसमें मैं किचन बेश्ट खाद ही घर से तियार करती हूँ हमारे पास जो पत्ते होते हैं उसको मैं एक गड़े में कमपोस्ट होने के लिए रग देती हूँ और उसके वाद वह महने दो महने में सर गल कर जो घर का बना हुआ खाद त्यार होता है उसी को मैं गमले में देती हूँ तो देखिए दोस्तों यह गमला है और इसमें मैं आपके सामने कैसे मैं घर में जो मैं लाई थी आदी उसे कैसे तियार करती हूँ आप देख सकते हैं, मैं आपको जूम करके दिखाती हूँ, कि इसमें अंकुरित निकल रहा है, यह पोधे इससे त्यार होंगे, यह लगा के मैं दिखाती हूँ आपको, और इसके बाद इसमें नए पोधे होंगे, जो अक्टवर नौमबर तक यह आदी का पोधा त्यार हो ज लगते हैं, मैं इसी तरह हल्दी का भी पोधा लगाई हूँ, और मैं इसी तरह पोधे घर में त्यार करती हूँ, आप देखे, मैं आपको 15 दिन के बाद फिर से दिखाऊंगी, कि इसमें पोधे कैसे त्यार हो जाते हैं, आदी से, जो कि हमीशा आदी आपके घर में, कीचन में हमेशा काम आते हैं आप देखें उसके बाद मैं घर में जो लाई हूँ करेला का बीज आप देखें उससे बीज मैं कैसे त्यार करती हूँ देखें यह करेला जो पग गया है इससे मैं बीज निकाल के आपको दिखाती हूँ कि लाकर से त्यार होते हैं आपको यह जो उपर वाला प्रत है उसको आप आसानी से निकाल लें और हो सके तो इसे एक दिन के लिए धूप में भी डाल सकते हैं लेकिन मैं ऐसा नहीं करती हू आप देखें यह कितनी स्वस्थ और अच्छे बीज आपको घर से ही प्राप्त हो जाएंगे यह बहुत ही अच्छे इससे गाज निकलते हैं मैं इसमें तदकाल लगा देती हूँ और आप देखें कि मैं इसी तरह घर में बीज तियार करती हूँ मैं मार्केट से नहीं लाक इसी क्या होते हैं कि आपको अच्छे पोदे प्राप्त होते हैं जैसे मैं देखिए घर में लगाई थी इससे देखिए कितनी स्वस्थ पोदे प्राप्त होगे हैं और मैं यह घर में ही त्यार की हूँ तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैं करेया के पोदे को घर में कैसे त्यार करती हूँ और कैसे घर के कीचन की समान से ही मैं अपने छट पे पौधे लगाई हूँ इसे बहुत सारे फैदे मिलने वाले हैं दोस्तों आपको घर से ही सबजी प्राप्त हो जाएगी और आप घर का अच्छा सा सबजी प्राप्त करके अपने लाइब को सुन्दर बन आ सकते हैं मार्केट का समान आप जानते हैं कि कितने पुराने होते हैं जो कि खाने में अच्छे नहीं लगते हैं आपको दोस्तों मैं इसी तरह घर में सबजी प्राप्त करती हूं और आपको मेरे वीडियो से बहुत सारे पैदे मिलने वाले हैं इसलिए दोस्तों आप मेरे वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें इसके लिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ धन्वाद